आज की इस वीडियो में हम देखेंगे attendance management के लिए हम Realtime Biometrics का मोबाइल ऐप कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे हम कैसे डाउनलोड करेंगे, इंस्टॉल करेंगे एंड उसके बाद बेसिक चीज़ें कौन-कौन से ऑप्शन हैं, हर एक ऑप्शंस का क्या-क्या काम है वो चीज़ें हम देखेंगे। तो हम प्ले स्टोर ओपन करते हैं। प्ले स्टोर के अंदर हमें सर्च करना है real time attendance, real time attendance. Real time attendance हम जैसे सर्च करेंगे ये जो फर्स्ट ऐप आता है Realtime Biometrics का ही, उसी पर हमें इंस्टॉल पे क्लिक करना है। वेट करिए एक बार इंस्टॉल होने के लिए। ये application इंस्टॉल हो गया। अभी इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद पहले तो सारी परमिशंस मांगेगा, उन परमिशंस को अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद ये हमारा लॉगिन पेज है। लॉगिन पेज हम डायरेक्टली यहाँ, जैसे कि हमने ब्राउज़र पे दिखाया था, अपना मोबाइल नंबर यहाँ सर्च करके, हम यहाँ अपना मोबाइल नंबर सर्च करके हम डायरेक्टली प्रोसेस भी कर सकते हैं, तो हमारा कॉर्पोरेट आईडी डिटेक्ट कर लेगा, या फिर हम डायरेक्टली कॉर्पोरेट आईडी में जा करके अपना कॉर्पोरेट आईडी डाल करके लॉगिन कर सकते हैं, या फिर हम रजिस्टर नाउ पे जा करके अपना नया अकाउंट भी साइन अप कर सकते हैं। जैसे हम ब्राउज़र पे साइन अप करते हैं वैसे ही हम यहाँ साइन अप करेंगे, ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर डालेंगे, ओटीपी से वेरीफाई करेंगे तो corporate ID, user name, password ले करके वो अकाउंट क्रिएट कर देगा। अभी हम अकाउंट ऑलरेडी ब्राउज़र के थ्रू क्रिएट कर चुके हैं तो हम अकाउंट क्रिएट नहीं करेंगे यहाँ पे, हम यहाँ पर डायरेक्टली लॉगिन करते हैं। Realtime Biometrics India, हमारा कॉर्पोरेट आईडी यूज़र नेम दोनों सेम ही हैं, तो हम कॉर्पोरेट आईडी और यूज़र नेम दोनों सेम रखेंगे और आगे हम पासवर्ड एंटर करते हैं। पासवर्ड एंटर करके हम लॉगिन करेंगे। ये हमारा डैशबोर्ड है Admin का। इस डैशबोर्ड पे जैसे देख सकते हैं सबसे ऊपर ही हमें all employee present absent late सारी डिटेल दिखती है। यहाँ नोटिफिकेशन सेक्शन में हमें नोटिफिकेशन दिखेगा जब कोई जीपीएस पंच करेगा या किसी का, या फिर आप मान लो किसी ने लीव का application दिया है तो उन सबका नोटिफिकेशन यहाँ आएगा। एंड यहाँ हम सेटिंग में देखेंगे तो हमें change password, help and support, SMS का कॉन्फ़िगरेशन यहाँ दिख जाएगा। और ऐसे ही अगर हमें इस ऐप को फिंगरप्रिंट लॉक करना है तो वो एंड लॉग आउट का बटन हमें यहाँ मिलेगा। उसके बाद हम नीचे देखेंगे तो हमें master, mark attendance, leave management, report and GPS tracker, access control दिख रहा है। मास्टर के अंदर हमें सारी जो भी हमने हेडर्स हैं हमारे वो दिखते हैं, company, branch, department, designation, office time policy, shift master, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ दिख जाएंगी। मार्क attendance पे हम जाएंगे तो यहाँ से हम किसी भी इंडिविजुअल एक Employee के लिए मैनुअल पंच इंसर्ट कर सकते हैं।
लीव मैनेजमेंट के अंदर हम किसी भी Employee के लिए लीव का application दे सकते हैं या जो भी लीव का application पड़ा होगा उसको हम यहाँ से अप्रूव कर सकते हैं। अगला जो है हमारा रिपोर्ट, जिसमें हम डेली रिपोर्ट देख सकते हैं, जो हमारा डेली attendance का रिपोर्ट दिखेगा, चाहे वो प्रेजेंट एब्सेंट attendance रिपोर्ट जो भी होगा। उसके बाद हमारा जीपीएस रिपोर्ट है, जो तब यूज होगा जब एम्प्लॉयज़ हमारे मोबाइल ऐप के थ्रू ऑन साइट से पंच करेंगे। और अप्रूव जीपीएस पंच हम यहीं से उनकी जीपीएस पंचेस को वेरीफाई करके अप्रूव भी कर सकते हैं। जीपीएस ट्रैकर का रिपोर्ट है, जब हम किसी पर्टिकुलर Employee के लिए जीपीएस ट्रैकर ऑन करते हैं, इसके बारे में हम अलग से डिस्कस करेंगे। मंथली रिपोर्ट भी हमें यहीं से मिल जाएगा और सैलरी का रिपोर्ट भी हमें यहीं से दिख जाएगा अगर सैलरी का attendance सर्वर से प्रोसेस किया गया है तो। उसके बाद अगला फिर हमारा जीपीएस ट्रैकर है। हम यहाँ से जीपीएस ट्रैकर किसी भी इंडिविजुअल एक एक Employee के लिए ऐड कर सकते हैं, जिससे जब भी हम ऑन करेंगे उतनी देर में उसका लोकेशन, उसका डेटा सर्वर पे सेंड होता रहेगा। तो अभी के लिए हम इसको बंद कर देते हैं, दोनों हम बंद कर देते हैं, बैक करते हैं। अगला हमारा एक्सेस कंट्रोल है। एक्सेस कंट्रोल के अंदर हमें सारे user, active user, blocked user, ये सारा प्रोफेशनल एक्सेस कंट्रोल बायोमेट्रिक के अंदर अगर हमें मैनेज करना होता है, टाइम जोन वगैरह, तो वो चीज़ें हम यहाँ से मैनेज करेंगे। अगला बटन फिर लॉग आउट का है। इस ऐप के अंदर हर एक ऑप्शंस का क्या-क्या काम है और कैसे-कैसे काम करेगा ये हम अगली वीडियो में देखेंगे। अभी के लिए बस ये इतना ही था जिसमें हम जानते हैं कि हर एक ऑप्शंस का क्या-क्या काम है।